Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, 10 गलतियां जो कि अक्सर New rider जो कि नया नया bike या scooter चलाना शुरू करते हैं वो करते हैं। इनमें से कुछ गलतियां ऐसी भी है जो कि पुराने राइडर्स भी करते हैं, क्योंकि ये गलतियां उनके riding हैबिट के साथ जुड़ जाती है। और इन दसों गलतियों के वजह से होता यह है कि आपके जो bike या scooter का माइलेज है वो कम हो जाता है। वैसे ये पार्ट वन है तो यहाँ पे मैं आपको बेसिक गलतियों के बारे में बताऊंगा। पार्ट टू में आपको एडवांस लेवल वाली गलतियों के बारे में बताने वाला हूँ। वैसे अगर आपको पार्ट टू चाहिए तो आप इस वीडियो में कॉमेंट जरूर से करें और वीडियो देखने के बाद आप जरूर से बताना कि इन दस में से कितनी गलतियां आप करते हो कि नहीं करते हो। तो वीडियो को पूरा देखो और इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड देखो, शुरुआत से करते ठीक है बात, जब हम लोग bike या scooter के engine को स्टार्ट करते हैं तब से लेकर चलाने तक, जब चला रहे हो तब तक इस बीच में हम लोग क्या क्या गलतियां करते हैं New rider खास करके। पहली गलती क्या है कि अक्सर बहुत से लोग क्या करते हैं कि जब bike या scooter को सेल्फ से स्टार्ट करते हैं तो सेल्फ से स्टार्ट करते समय वो थ्रॉटल को भी बिलीव करते हैं, वो उसी टाइम पे एक्सेलरेटर को भी लेते हैं। अब इससे ये होता है कि जब उस टाइम पे आप एक्सेलरेटर लेते हो तो उससे यहाँ पे क्या हो जाता है कि engine के क्रैंकशाफ्ट का आरपीएम बढ़ जाता है, वहाँ पे पेट्रोल का वेस्टेज होता है, पेट्रोल की बर्बादी होती है, अननेसेसरी पावर जनरेट होता है और ज़रूरत भी नहीं होता। सिर्फ आप सेल्फ बटन को दबाओ, engine स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आपके bike या scooter में सेल्फ को दबाने के साथ एक्सेलरेटर लेने पे ही engine स्टार्ट होता है, इसका मतलब जो सेल्फ का जो सिस्टम है वहां पे प्रॉब्लम है, तो आपको उस प्रॉब्लम को ठीक कराना चाहिए। ये नहीं करना चाहिए कि सेल्फ के समय आप एक्सेलरेटर लो। तो इस गलती को आप सुधार करो। कई सारे जो पुराने rider हैं वो भी इस गलती को करते हैं। अब नंबर टू, एक बार जब engine स्टार्ट हुआ तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि बेवजह engine स्टार्ट हुआ, चार बार पांच बार थ्रॉटल लेते हैं, ठीक है, एक्सेलरेटर लेते हैं। उससे क्या होता है, engine से रेस का आवाज तो आता है, लेकिन यहाँ पे भी पेट्रोल की बर्बादी होती है। आप एक्सेलरेटर ले रहे हो, चला तो नहीं रहे, चलाना शुरू तो किया नहीं, जस्ट engine स्टार्ट किया, एक्सेलरेटर लेने लगे, इससे भी क्रैंकशाफ्ट का आरपीएम बढ़ता है, पावर बार बार जनरेट होता करता है engine, पेट्रोल की बर्बादी होती है, पेट्रोल जलते जाता है और ये भी बहुत हद तक माइलेज को ड्रॉप करने में जो रोल अदा करता है। ठीक है, अब ये दो दोनों गलतियां हो गई। उसके बाद थर्ड गलती की बात करें तो क्या है कि जैसे ही बहुत से लोग चलाना शुरू करते, खास करके New rider, तो वो क्या करते हैं कि अपने bike को एक Gear में, फर्स्ट Gear में काफ़ी लंबे समय तक चला देते हैं, दो सौ तीन सौ मीटर, कई बार उससे भी ज़्यादा चला देते हैं। ये गलत है, ऐसा नहीं करना चाहिए। सिंपल सी बात यह है कि जो फर्स्ट Gear को दिया जाता है उसे दिया जाता है ताकि हम लोग अपने जो खड़ी bike है उसे मूवमेंट कर सके, वो मूवमेंट पे आ जाए। फर्स्ट Gear में टॉर्क ज़्यादा होता है, पावर कम होता है और वहाँ पे पावर का वेस्टेज भी हो जाता है जो engine पावर प्रोड्यूस कर रहा है। चूंकि हमें ज़्यादा मोमेंटम नहीं मिलता है तो हम जितना एक्सेलरेटर लेते हैं एक Gear में उतना ज़्यादा पेट्रोल की बर्बादी भी होती जाती है। तो मैं आपको राय दूंगा, खास करके जो New rider है तो एक Gear में जब चलाना शुरू करे तो थोड़े ही देर में बीस चालीस पचास मीटर चलने के बाद कम से कम आप सेकंड Gear पे ले आओ, ये बहुत जरूरी है। ठीक है, अब जो चौथी गलती क्या है वो भी आप समझ लो। बहुत से लोग क्या करते हैं, खास करके New rider ये गलती करते हैं कि जब तीन या चार Gear में bike होती है, engine को स्टार्ट करते हैं तो वो तीन या चार Gear से ही चलाना शुरू कर देते हैं।
इस टाइम पे क्या होता है कि इस टाइम पे भले पावर जनरेट हो रहा है ज़्यादा, टॉर्क कम जनरेट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे मोमेंटम बहुत ज़रूरी है। और जब bike खड़ी होती है, आप तीन चार Gear में चलाना शुरू करते हो तो आप भी देखते हो कि टाइम लगता है, मोमेंटम आने में टाइम लगता है। तो यहाँ पे मैं आपको राय दूंगा कि तीन चार Gear में भले स्टार्ट कर लो, स्टार्ट करने में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसे आप एक या दो Gear में ले आओ अपनी bike को, उसके बाद ही चलाना शुरू करो। तीन या चार Gear में मत चलाओ। इससे क्या होता है कि Clutch प्लेट वगैरह को तो नुकसान होता ही है, इसके अलावा माइलेज भी ड्रॉप होता है, तो इस गलती को भी नहीं करे। और पांचवी गलती क्या आप ये भी समझ लो, बहुत से लोग क्या करते हैं कि जब engine स्टार्ट हो जाता है, चलाना शुरू करते हैं, तो शुरुआत में ही bike खड़ी है, scooter खड़ी है, तो शुरुआत में एकदम तेज एक्सेलेरेटर लेते, तेजी से भगाने लगते हैं। ये भी एक बहुत बड़ी गलती है, इससे भी पेट्रोल की बर्बादी होती है, इससे भी engine के कई पार्ट्स को नुकसान होता है। खास करके सुबह सुबह जब engine ठंडा हो उस टाइम पे ये गलती करते हो तो उससे नुकसान होता है। शुरुआत में क्या करो कि आप तरीके से एक या दो Gear में रखो, चलाना शुरू करो, उसके हिसाब से एज पर Speed आप Gear को चेंज करो और सडन एक्सेलरेशन मत करो, इससे भी नुकसान हो जाता है। अब फ्रेंड्स अगर छठी गलती की बात की जाए तो देखो शुरुआत में क्या होता है कि जब हम लोग नया नया bike को चलाना सीखते हैं तो कहीं ना कहीं डर भी रहता है कि कहीं engine तो बंद नहीं हो जाए, हम सामने वाली गाड़ी से टकरा नहीं जाए, तो एक डिस्टेंस भी बना के रखते हैं। और इस वजह से बहुत से लोग क्या करते हैं कि थोड़ा सा Clutch लीवर को दबा के रखते हैं, थोड़ा सा Brake लीवर को भी दबा के रखते हैं, पैर वाला जो Brake लीवर है उसे भी थोड़ा सा दबा के रखते हैं। चलो शुरुआत में कोई बात नहीं, शुरुआत में डर होता है, शुरुआत में हम थोड़ा प्रिकॉशन लेके चलते हैं, लेना भी चाहिए, लेकिन इस चीज़ को बहुत से लोग एज अ हैबिट अडॉप्ट कर लेते हैं। जब वो पुराने rider हो जाते हैं तब भी बहुत से लोग Clutch लीवर को थोड़ा सा दबा के चलते हैं, Brake लीवर को थोड़ा सा दबा के चलते हैं। अब जब आप Clutch लीवर को थोड़ा सा दबा के चलते हो इस टाइम पे क्या होता है कि bike का Clutch प्लेट ना तो इंगेज पोजीशन पे होता है ना तो डिस इंगेज पोजीशन पे होता है, बीच में अटका हुआ होता है। इसके अलावा भी कई बार engine जो पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो पावर आगे Gear बॉक्स तक नहीं जाता है, पावर का यहाँ पे लॉस हो जाता है और इस वजह से भी माइलेज ड्रॉप होता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एक बार जब अच्छे rider बन जाओ, आपको कॉन्फिडेंट आ जाए, उसके बाद आप Clutch लीवर को पूरा छोड़ देना और जो Brake लीवर उसे पूरा छोड़ करके आप उंगलियों को रखें, उसमें कोई दिक्कत नहीं, रखना भी चाहिए, हम सब रखते हैं, लेकिन आप उसे दबा के नहीं रखें, इस बात का ख्याल रखें। अब जो सातवीं गलती वो ये है कि कई बार जब नए rider होते हैं तो पैनिक सिचुएशन में थोड़ा डर होता है, उस वजह से बहुत से लोग जो Clutch लीवर है उसे पूरा नहीं दबाते हैं और Gear को चेंज कर देते हैं, इससे भी नुकसान होता है। बेस्ट तरीका ये है कि आप प्रैक्टिस करें, आप खाली ग्राउंड वगैरह जो खाली रोड है वहां पे प्रैक्टिस करें Gear चेंज करने का, और आप कोशिश करें कि जो Clutch लीवर है उसे पूरा दबाने के बाद ही Gear को चेंज करें, ये बेहतर हैबिट होने वाला है। ठीक है, अब जो अगला पॉइंट ये है कि कई बार बहुत सारे rider जब क्या होता है कि रोड पे गाड़ी को चलाते हैं तो उसके बाद खास करके New rider सडन एक्सेलरेशन लेते हैं, थोड़ा सा जगह मिलता है तो एकदम से वो एक्सेलरेट करते हैं, फिर जगह कम हो गया तो Brake लगाना पड़ता है। इस वजह से भी क्या होता है कि कहीं ना कहीं माइलेज ड्रॉप होता है, इस वजह से भी engine के कई पार्ट को नुकसान होता है। अगर आप सही तरीके से उस टाइम पे Gear शिफ्टिंग नहीं कर रहे हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि New rider आप नया नया चलाना सीख रहे हैं तो शुरुआत में आप कोशिश करना कि भले आपको स्पेस दिख रहा है लेकिन आप तरीके से एक सर्टेन Speed में डिपेंड कर रहा है कि कहां पर आप चला रहे हो उसके साथ ही मोमेंटम ले, उसके साथ ही ब्रेकिंग करें, ये बहुत जरूरी है। अब जो अगला पॉइंट, अगली गलती बहुत से लोग करते हैं कि पैनिक ब्रेकिंग करते हैं।
बहुत ज़्यादा हार्ड ब्रेकिंग करते हैं, फिर क्या करते हैं, एक्सेलरेट करते हैं। और यहीं पे गलती ये हो जाता है कि जब New rider पैनिक ब्रेकिंग करते हैं, एकदम से bike को पूरी खड़ी कर दे और उस टाइम पे चूंकि भीड़ भाड़ है, पीछे से भी गाड़ी हॉर्न मार रही है, और इस सिचुएशन में बहुत से लोग क्या करते हैं कि एकदम से तीन चार Gear है, पैनिक ब्रेकिंग किया, पूरा Brake लगाया, फिर तीन चार Gear में ही वहां से चलाना शुरू कर देते हैं, Gear को चेंज नहीं करते, Gear को शिफ्ट नहीं करते। तो यहाँ पे आप कोशिश करें कि पैनिक ब्रेकिंग जो उससे बचो और उससे बच सकते हो कि अगर आप भीड़ भाड़ वाले इलाके में New rider है, शुरुआत में दो तीन Gear में ही और एक सर्टेन Speed में चले ताकि engine को नुकसान नहीं हो, पावर का लॉस नहीं और माइलेज भी नहीं मिले, कम मिले। तो इस बात का आप ख्याल रखें। और जो फाइनली आखिरी पॉइंट है वो है Speed एंड Gear सिंक्रोनाइजेशन। देखो हर एक bike की अलग अलग एक सौ सीसी हो गया, दो सौ सीसी हो गया, चार सौ पाँच सौ सीसी हो गया, तो किस Gear में उसे किस Speed में चलाना चाहिए ये अलग अलग bike की जो engine कैपेसिटी है, जो पावर आउटपुट है, उस पर डिपेंड करता है। आपको ये समझना होगा, ये सीखना होगा, शुरू में ही आप सीख लेना ये, नहीं तो माइलेज आपका जो बहुत ड्रॉप हो जाएगा। आपको ये सीखना है कि एज पर engine कैपेसिटी आप किस Gear में अपने bike या scooter को किस Speed में चलाएं, इस बात का ख्याल रखें। Scooter में तो खैर Gear नहीं होता है, लेकिन bike में ये होता है, तो आप इस बात का ख्याल रखें। बहुत सारे ऐसे हाई सीसी के bike होते हैं जहां पे आप दो Gear में ही आराम से चालीस पैंसठ साठ के Speed में ही चला लेते हो। बहुत सारे कम सीसी के ऐसे bike होते हैं जहां पे आपको पचास साठ के Speed मारने में कम से कम तीन से चार Gear आना चाहिए तो सही रहता है। तो आप इस चीज़ की प्रैक्टिस करें, खाली ग्राउंड में, खाली रोड्स में प्रैक्टिस करें और रोड्स पे जब आप चलाओ, नॉर्मली चलाओ, तो आप कोशिश करना कि सही Speed में सही Gear में चलाएं। वैसे इसके ऊपर डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो Speed एंड Gear का सही होना बहुत जरूरी है engine का जो बेहतर परफॉर्मेंस के लिए और बेहतर माइलेज के लिए। तो फ्रेंड्स ये दस ऐसी गलतियां जो कि अक्सर New rider और कुछ कुछ पुराने rider भी करते हैं। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.